Dosto aaj hum baat karenge ki aap windows 11 mein kaise check karenge ki aapke computer me Bluetooth ka support diya hai ya nahi diya hai, aapke computer में Bluetooth chalega ya nahi chalega, सारा चीज़ बताने वाला हूं दोस्तों। बस आपको वीडियो को पूरा देखना है दोस्तों। तो सबसे पहले दोस्तों चेक करने के लिए कि आपके Computer में Bluetooth चलेगा या नहीं चलेगा, उसके लिए दोस्तों आपको करना क्या है कि यहाँ पे स्टार्ट के बटन पे क्लिक करना है और आपको कंट्रोल पैनल में चले जाना। यदि आपको यहाँ पे कंट्रोल पैनल का ऑप्शन ना मिले तो आप यहाँ पे सर्च बार में भी क्लिक करके सर्च कर सकते हैं कंट्रोल पैनल, ठीक है। आप जैसा ही कंट्रोल पैनल लिखेंगे तो यहाँ पे ऊपर में आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको कर देना है क्लिक कंट्रोल पैनल में। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको क्लिक करना है डिवाइस मैनेजर में। उसके बाद यहाँ पे डिवाइस मैनेजर जो है ये खुल जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको चेक करना है कि कहीं पे Bluetooth दिखा रहा है या नहीं दिखा रहा। जैसे यहाँ पे Bluetooth दिखा रहा, तो ये Bluetooth दिखा रहा है, इसका मतलब है कि हमारे Computer में Bluetooth का ड्राइवर इंस्टॉल है और यहाँ पे हमारे Computer में Bluetooth चलेगा। तो यहाँ से ये पता चलिए, ठीक है। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जितना भी ड्राइवर इंस्टॉल हुआ रहेगा सारा दिखा देगा। तो इसको अभी हम फिलहाल ऑफ करते हैं। सबसे पहले हम चेक करते हैं कि क्या हमारे Computer में Bluetooth हार्डवेयर का सपोर्ट दिया है या नहीं दिया है। तो चेक करने के लिए दोस्तों हम थोड़ा सा नीचे आएंगे और यहाँ पे ढूंढेंगे हम नेटवर्क अडप्टर को। देखिए यहाँ पे है नेटवर्क अडप्टर, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे नेटवर्क अडप्टर में, तो यहीं से हमको पता चल जाएगा कि हमारे Computer में Bluetooth हार्डवेयर का सपोर्ट दिया है या नहीं दिया। जब तक Bluetooth हार्डवेयर का सपोर्ट दिया हुआ नहीं रहेगा हम हैं सो अपने Computer में Bluetooth को नहीं चला सकते हैं। तो वैसे लेटेस्ट का जितना भी Computer है, चाहे वो पीसी रहे चाहे लैपटॉप रहे, सभी में Bluetooth हार्डवेयर का सपोर्ट दिया हुआ होता है। फिर भी आप एक बार यहाँ पे नेटवर्क अडप्टर में आके कंफर्म हो लें कि आपके Computer में Bluetooth हार्डवेयर का सपोर्ट दिया है या नहीं दिया है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों दिखा रहा है Bluetooth, यानी कि Bluetooth जो है Bluetooth हार्डवेयर का सपोर्ट हमारे Computer में दिया हुआ है। हो सके यहाँ पे आपका दिखाएगा दूसरा चीज़, कुछ भी दिखाएगा, बस यहाँ पे नेटवर्क अडप्टर होना चाहिए, wireless network adapter होना चाहिए। और वायरलेस में दोनों आ जाता है, Bluetooth भी आ जाता है और वाईफाई भी आ जाता है। तो wireless network adapter रहेगा तो समझ आइए कि आपका Bluetooth का सपोर्ट दिया हुआ। जैसे यहाँ पे देखिए इंटेल आर वाईफाई, उसके बाद यहाँ पे कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है ए एक्स टू डबल जीरो। तो इसको यदि आप गूगल में सर्च करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये जो नेटवर्क अडप्टर है ये केवल वाईफाई के लिए है या Bluetooth के लिए है या दोनों के लिए है, तो यहीं से पता चल जाता है। लेकिन यहाँ पे सेपरेट अलग कर दिया है Bluetooth का और वाईफाई का अलग कर दिया है। तो यहीं से आपको चेक करना है कि यहाँ पे नेटवर्क wireless network adapter दिखा रहा है या नहीं दिखा रहा है। यदि wireless network adapter दिखाए तो आपको गूगल में जाके टाइप करके देख लेना है कि उसमें Bluetooth चलेगा, वाईफाई चलेगा या दोनों चलेगा, ठीक है। तो यहीं से आप जो है दोस्तों चेक कर सकते हैं कि आपके Computer में Bluetooth हार्डवेयर का सपोर्ट दिया है या नहीं दिया है। तो केवल Bluetooth हार्डवेयर के सपोर्ट दे देने से आपके Computer में Bluetooth नहीं चलने लगेगा। आपको करना क्या पड़ेगा, Bluetooth का ड्राइवर इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो Bluetooth का ड्राइवर यहाँ से पता चलेगा ऊपर से कि यहाँ पे Bluetooth दिखा रहा है या नहीं दिखा रहा। नीचे वाला से आपको पता चलेगा कि हार्डवेयर का सपोर्ट दिया है या नहीं दिया है, और ऊपर वाला से पता चलेगा कि Bluetooth का ड्राइवर इंस्टॉल है या नहीं इंस्टॉल है। यदि ये दोनों भी आपका नहीं दिखाए तो आपको यहाँ पे व्यू में क्लिक करके यहाँ पे क्लिक कर देना है शो हिडन डिवाइसेस। तो आपका यहाँ पे जितना भी डिवाइस हिडन रहेगा सारा शो कर देगा। उसके बाद आप चेक करेंगे कि आपका यहाँ पे Bluetooth का हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों दिखा रहा है या नहीं दिखा रहा। जब तक हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर नहीं दिखाएगा आप Bluetooth को नहीं चला सकते हैं। तो इसी तरह दोस्तों आप है सो डिवाइस मैनेजर की मदद से बहुत ही आसानी से पता कर सकते हैं कि आपके Computer में Bluetooth चलेगा या नहीं चलेगा, आपके Computer में Bluetooth का सपोर्ट दिया है या नहीं दिया है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये छोटा सा जानकारी जरूर पसंद आया होगा। दोस्तों यदि पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए दोस्तों। और यदि आपका कोई सवाल हो Bluetooth से रिलेटेड, चाहे विंडोज 8 हो, 7 हो, 10 हो या 11 हो, आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपना सवाल पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Jai Hind Dosto.